या रहर विफ्जिया कोशेश तोड़ने की कोशिश की आप अपने गर्दन बचाने के लिए आज तिछे करूंगे आप दिखाएंगे, हलका लांबा निवर्धी प्रहाद, मत करो इनको बोलो, बोलो निहांदी तो है अकेली, ये सब घड़े हैं, मेरे से खत्रा है, मैं मेरे आप में बंब है, एक ए 47 है, जा है बस बैठी हूँ, बैठी हूँ, अराम से बैठी हूँ, ग लोकतांतरी सवीदान का दिकार है, अपने लिए नहीं रो रही हूँ, छोटे हाई हैं, नहीं रो रही हूँ, देश की जो अहालत हो रही है, उसको लेकर देश रो रहा है, उसको लेकर आज देश रो रहा है, देश रो रहा है, ये मैं नहीं रो रही हूँ, मेरी चोटे गल ठीक हो जाएंगी जो चोट देश के लोग तंतर को सावीदान को पढ़ रहे हैं क्या मेरा नारा था भारत माता की जे जाए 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 ज मैं बैटी हूने हथी हूं माम आपके लिए कोई खत्रा नहीं हूं खत्रा किसी इतनी पड़ी पुलीस फोर्स के लिए किसी के लिए खत्रा हूं ये भी जानते हैं हम जै जवान जै खेसान भारत माता जंदा बाद बस लोग तंदर में अपनी आवाज उठाने का अधिकार है या नहीं नहीं इतिफाक रखते हैं आपकी अगनी पत से देश के करोड़ों युवा सड़क पर आंदोली थे कोई सुनने वाला है आत्मत्या कर रहे हैं वो माबापने सोचा था बेटा जो है सरहद पर जाएगा माभारती के लिए शहीद होगा कफन में तिरंगाय में कराएगा वो मा रो रही है वो मा रो रही है कि मेरे बेटे ने दम तोड़ दिया उसको सफेद कफन में उसका बाप लेकर जा रहा है तिरंगा कफन मांगा था बस इसका ये कसूर था तिरंगा कफन में मांगा था उसने हर्याना का मरा भाई है ओ माइग और लोग तंत्र में ऐसा कभी नहीं देखा, ऐसा कभी नहीं देखा अपनी हते लोगों से इतनी बड़ी साकत वाली सरकार को अब दर लगता है